दोस्तों आज की वीडियो का जो हमारा टॉपिक है वो यही है, जब हम टैली सॉफ्टवेयर में कोई स्टॉक आइटम क्रिएट करते हैं तो स्टॉक आइटम क्रिएट करने के बाद में उस स्टॉक आइटम का स्टॉक ग्रुप हमें क्या सेलेक्ट करना चाहिए, स्टॉक कैटेगरी हमें किस प्रकार क्रिएट करनी चाहिए और उससे सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट जो बात है वो है उस स्टॉक आइटम की यूनिट। तो हमें स्टॉक आइटम को देख के उसकी यूनिट किस तरीके से हम क्रिएट करते हैं। तो दोस्तों सबसे बड़ा कंफ्यूजन नए अकाउंटेंट के माइंड में ये रहता है भी जब जब हम कोई स्टॉक आइटम क्रिएट करते हैं तो स्टॉक आइटम का नाम वो पर्टिकुलर इनवॉइस को देख के सही तरीके से बना लेता है, लेकिन जब बात आती है उस स्टॉक आइटम की यूनिट को लेके तो तब वो थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाता है, क्योंकि कुछ ऐसे प्रोडक्ट होते हैं भी उस प्रोडक्ट को हम परचेज तो करते हैं अलग यूनिट में और सेल करते हैं कुछ अलग ही यूनिट में। तो दोस्तों मैंने एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे स्टॉक आइटम क्रिएट करके रखी हुई है, जैसे कि एक स्टॉक आइटम मेरे पास है पार्ले जी एम आर पी फाइव। तो दोस्तों इस प्रोडक्ट को यानी कि इस स्टॉक आइटम को हमें जब परचेज किया था और हमारे पास जो परचेज बिल आया है, परचेज इनवॉइस जो आया है, उसमें जो इसकी जो यूनिट है वो बॉक्स में है, लेकिन हम इस यूनिट को यानी कि इस स्टॉक आइटम को हम जो सेल करते हैं वो बॉक्स में न करने की बजाय हम इसको करते हैं पीस में, यानी कि परचेज तो हमने किए बॉक्स में और सेल हम करेंगे पीस में। तो यहाँ पर आके सबसे बड़ा कंफ्यूजन हो जाता है अभी इसका जो स्टॉक यूनिट है वो बॉक्स रखा जाए या फिर पीस रखा जाए। तो दोस्तों कुछ ऐसी आइटम जैसे कि यहाँ पे एक आइटम और है मेरे पास, शुगर है। अब इस शुगर को हमने परचेज तो किया है क्विंटल में, लेकिन इसकी जो हमने सेल किया है इसी आइटम को वो किया है किलोग्राम में यानी कि के जी की यूनिट में। तो ऐसी स्थिति में हमें कौन से प्रोडक्ट का यानी कि कौन से स्टॉक आइटम का स्टॉक यूनिट क्या रखना चाहिए, उसका ग्रुप का सिलेक्शन किस तरीके से करना चाहिए, उसकी कैटेगरी किस तरीके से बनानी चाहिए। तो दोस्तों ये सब कुछ आज हम इसी वीडियो में प्रैक्टिकली सीखने वाले हैं। तो आज की जो वीडियो है एक नए अकाउंटेंट के लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल रहने वाली है। तो दोस्तों वीडियो को आप एंड तक कंप्लीट देखना। वीडियो को देखने के बाद आप हमें कमेंट करके जरूर बताना भी आज की वीडियो कैसी लगी। अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक करने के साथ साथ दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना, और अगर आपने हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करी है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को भी जरूर ऑन कर लेना, क्योंकि हम इस चैनल पर इसी तरीके की नॉलेजेबल और प्रैक्टिकल वीडियो अपलोड करते रहते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मोहन सुथार और smart accounting RSNR के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो दोस्तों सबसे पहले हम हमारे पास जो परचेज इनवॉइस आता है वो इस प्रकार का आता है। हेडिंग में जिस सप्लायर ने हमें सामान दिया यानी कि गुड्स हमारे को सेल किया है उस कंपनी का नाम ऊपर होगा और उसके बाद में सारी स्टॉक आइटम की डिटेल्स यहाँ पर होती है। तो दोस्तों अब आप देख रहे हो हमारे पास इस इनवॉइस में एक ये प्रोडक्ट आया है Parle G M R P five, quantity इसकी है फाइव है, यूनिट इसकी बॉक्स में रखी हुई है और इसका जो नेट रेट लगा हुआ है और उसके बाद में इसका टैक्सेबल रेट, टैक्सेबल वैल्यू और इस तरीके से सी जी एस टी और एस जी एस टी इसका सब कुछ लगा हुआ है टैक्स के रूप में। तो दोस्तों जब हम इस स्टॉक आइटम को हम क्रिएट करेंगे तो आइटम क्रिएट करते वक्त हमें क्या ध्यान रखना है वो हम इस सॉफ्टवेयर में सीखते हैं, टैली सॉफ्टवेयर पे। तो दोस्तों स्टॉक आइटम क्रिएट हम करते हैं तो स्टॉक आइटम को क्रिएट करने से पहले हमें कुछ स्टॉक ग्रुप और स्टॉक कैटेगरी और यूनिट है जो पहले क्रिएट करके रख लेते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हमें इस बात का पता होना चाहिए कि जो प्रोडक्ट हमने परचेज किया है, जैसे कि यही मान लो भी हमने इस प्रोडक्ट को परचेज किया है, अब आपकी परचेज की यूनिट कुछ भी हो सकती है, बॉक्स हो सकती है, कार्टून हो सकती है, क्विंटल हो सकती है, किलो में हो सकती है, लेकिन आपने इस आइटम को सेल किस यूनिट में करना है ये एक बहुत इंपॉर्टेंट बात हमें माइंड में रखना है। जैसे कि पार्ले जी एम आर पी है, परचेज हमने इसको बॉक्स में किया है लेकिन हम इसको सेल आउट है जो पीस में करते हैं। तो दोस्तों हमें जो स्टॉक यूनिट होती है वो हमेशा हमारी सेल यूनिट ही बनानी होती है। हमें परचेज यूनिट से कोई मतलब नहीं है, अभी परचेज जो आया है वो कौन सी यूनिट में आया है, लेकिन सेल किस में किया है या किस में करेंगे वो एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है, उसका हमें पता होना चाहिए। तो दोस्तों कई बार ऐसी स्थिति होती है भी हमने कुछ प्रोडक्ट ऐसे आते हैं जो हमने बॉक्स में ही परचेज करते हैं और आगे उसको बॉक्स में ही सेल करते हैं, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, उसकी यूनिट सिंपल बॉक्स बन जाएगी। लेकिन कंफ्यूजन वहाँ होता है जब परचेज यूनिट अलग होती है और उसकी सेल यूनिट अलग होती है। तो ऐसी स्थिति में हम सबसे पहले क्रिएट पे जाएंगे और उसके बाद में इस इन्वेंट्री मास्टर में आएंगे और उसके बाद में सबसे पहले हम यहाँ पर स्टॉक ग्रुप एक क्रिएट करेंगे। तो स्टॉक ग्रुप पर हम आएंगे और इसका ग्रुप हम क्रिएट करेंगे। दोस्तों आपको ग्रुप क्रिएट करने का तरीका मैं बता देता हूँ। अब जैसे कि आपके पास ये प्रोडक्ट है पार्ले जी एम आर पी फाइव, यानी कि एक बिस्किट है, तो आपको इसका जो ग्रुप क्रिएट करना है तो वो हम करेंगे इसका इसकी कंपनी का, यानी कि एक पार्ले जी है। अब पार्ले जी के और बहुत सारे प्रोडक्ट हो सकते हैं, चॉकलेट हो सकती है या इसकी आइसक्रीम हो सकती है, कोल्ड ड्रिंक हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, लेकिन इसका जो कंपनी है उस कंपनी के नाम से इसका ग्रुप हम क्रिएट करेंगे। तो हम यहाँ पर जो ग्रुप का नाम रखेंगे पार्ले जी का, और इसको अंडर में कुछ नहीं रखेंगे, ए जी टी सी इसको हम एक्सेप्ट करवा देंगे। तो इस तरीके से एक हमने यूनिट इसका जो ग्रुप है वो क्रिएट कर लिया है। और उसके बाद में बारी आती है स्टॉक कैटेगरी की। तो हम स्टॉक कैटेगरी पे एंटर करेंगे। अब इसकी जो कैटेगरी होती है वो कैटेगरी हमें ध्यान रखना भी, जो पार्ले जी जो स्टॉक आइटम है, ये जो स्टॉक आइटम है ये किस कैटेगरी में आता है। ये बिस्किट की कैटेगरी है, चॉकलेट है, कोई कोल्ड ड्रिंक है, कोई आइसक्रीम है, जो भी होता है। अब जैसे कि मैंने यहाँ पे इसको बिस्कुट माना है तो इसकी जो कैटेगरी यहाँ पे मैंने बिस्किट्स बनाई हुई है, तो इसका जो कैटेगरी हम बिस्कुट रखेंगे।
और इंटर प्रेस करते हुए इसको हम पे सेव करेंगे। तो इस तरीके से ये एक हमारे पास जो कैटेगरी है इसकी चॉकलेट भी है, तो हम एक चॉकलेट का ग्रुप है जो और क्रिएट कर लेंगे, इसकी जो कैटेगरी है, और इंटर प्रेस करके इसको हम करेंगे एक्सेप्ट। अब बारी आती है इसकी यूनिट की। तो यूनिट बॉक्स भी है और पीस भी है, लेकिन स्टॉक हमें दोनों कंडीशन में रखना है। हमें बॉक्स का भी स्टॉक पता होना चाहिए जो क्लोजिंग स्टॉक हमारे पास बचा रहता है, और पीस में भी हमें शो होता रहना चाहिए। तो दोस्तों इसके लिए हम यूज करेंगे अल्टरनेट यूनिट का। किस तरीके से करेंगे, तो इसके लिए हम वापस क्रिएट पे आएंगे और अब आएंगे हम इस पे स्टॉक इसके यूनिट पे। तो दोस्तों यूनिट के अंदर हम दोनों यूनिट हम बनाएंगे, एक बॉक्स की भी बनाएंगे और एक पीस की भी बनाएंगे। तो एक तो हम रखेंगे सिंबल में बॉक्स को, और इसका जो यूकेसी है वो भी हम यहाँ से बॉक्स सेलेक्ट करेंगे, और नंबर ऑफ डेसिमल प्लेस है इसको हम बॉक्स की कंडीशन में पीस की कंडीशन में जीरो ही रखेंगे। दोस्तों ये एक बहुत इंपॉर्टेंट होता है नंबर ऑफ डेसिमल प्लेस में, इसको आप दोस्त थोड़ा सा ध्यान में रखना। जब हम इसकी शुगर की जो स्टॉक आइटम क्रिएट करेंगे उस वक्त आपको बताऊंगा क्या रखेंगे। और इसको रखेंगे सेव, और उसके बाद में पीसीएस यानी कि पीस में, और इसको भी हम पीसीएस में सेलेक्ट करेंगे, और पीस की कंडीशन भी हम नंबर ऑफ डेसिमल प्लेस है जो जीरो ही रखेंगे और इंटर प्रेस करेंगे। तो दोस्तों अगर आप आपको एक चीज़ और बता दूं, अगर आप जैसे हमने कि बॉक्स में हमने भी जो क्रिएट किया था, जो यूनिट हमने क्रिएट करी है बॉक्स की, तो बॉक्स की कंडीशन में हम इसको यहाँ पर दो रखेंगे। क्यों रखेंगे वो आपके आपको मैं बताता हूँ। और उसके बाद में एक जो यूनिट है हमारे पास क्विंटल और एक केजी, तो वो भी हम क्रिएट कर लेते हैं। क्रिएट पे हम जाएंगे, यूनिट और क्रिएट क्विंटल, और यहाँ पर भी हम क्विंटल को सिलेक्ट करेंगे यूकेसी में, और क्विंटल की कंडीशन में हम इसको यहाँ पर रखेंगे दो। और उसके बाद में केजी, अब केजी की कंडीशन में हम किलोग्राम सेलेक्ट करेंगे, और केजी की कंडीशन में नंबर ऑफ डेसिमल प्लेस है जो थ्री देते हैं। अब दोस्तों अब आपको मैं बताता हूँ नंबर ऑफ डेसिमल प्लेस का मतलब रियलिटी में क्या होता है। दोस्तों जब भी हम कोई चीज़ केजी के अंदर सेल करते हैं तो अब केजी के साथ चलता है किलोग्राम। अब मान लीजिए आपके पास कोई ऐसा कस्टमर आया, उसको जो शुगर चाहिए वो एक किलो और दो सौ ग्राम चाहिए, तो हम इसको किस तरीके से लिखते हैं, वन पॉइंट दो सौ। तो इसको यहाँ से मैं कर देता हूँ, यानी कि वन पॉइंट दो सौ इस तरीके से आपको लिखना होता है। तो दोस्तों जो हमने अभी जो डेसिमल के लास्ट में जो तीन किया था केजी की कंडीशन में, वो इसीलिए किया था भी ये जो डॉट लगा है यानी कि ये जो दशमलव लगा है जो कितने डिजिट के बाद में लगा है, तो आप देख सकते हो एक दो और तीन, यानी कि तीन के बाद में ये लगता है। और हमने क्विंटल की कंडीशन में ये दो दिया था क्योंकि क्विंटल के साथ चलता है हमेशा किलो, जैसे कि एक किलो पचास किलो, एक क्विंटल पचास किलो, एक क्विंटल निन्यानवे केजी तक हो सकता है। तो एक क्विंटल निन्यानवे इसको करेंगे हम यहाँ पे, तो ये आप देख रहे हो यहाँ पर जो इसका जो मैंने डॉट लगाया है वो दो डिजिट छोड़ के लगाया, यानी कि निन्यानवे में दो डिजिट होते हैं, क्योंकि हम इसको इस तरीके से नहीं लिख सकते भी एक क्विंटल और सौ किलो, इस तरीके से हम नहीं लिखते। अगर सौ किलो हो गया तो ऑटोमेटिकली दो क्विंटल में कन्वर्ट हो गया है। और हमने जो बॉक्स का जो कैटेगरी हमने दो रखी थी वो इसलिए रखी थी क्योंकि जो बॉक्स के अंदर जो हमारे पीस आते हैं वो दो यूनिट में ही आते हैं। किस तरीके से आते हैं वो हम अभी देखते हैं। तो दोस्तों अभी हमने यहाँ पे स्टॉक जो इसकी यूनिट है स्टॉक आइटम की वो क्रिएट कर ली। अब बारी आती है स्टॉक आइटम के नाम की। तो स्टॉक आइटम का नाम हम क्रिएट करेंगे, इसमें हम नाम रखेंगे पार्ले जी एम आर फाइव। तो इस तरीके से हम यहाँ पर नाम लिख देंगे और उसके बाद में अब पूछेगा अंडर। अब अंडर में हम सिलेक्ट, हमने ऑलरेडी यहाँ पे ग्रुप क्रिएट कर लिया था पार्ले जी का, तो हम पार्ले जी को सिलेक्ट करेंगे। और उसके बाद में यहाँ पर कैटेगरी हमारे से पूछेगा ये किस कैटेगरी में आता है, तो ये कैटेगरी है जो बिस्किट की कैटेगरी है, हम इसको बिस्किट में रखेंगे। अब उसके बाद में इसकी यूनिट आएगी। अब यूनिट में सब कुछ आ गया, तो अब हमें यहाँ पे जो यूनिट सेलेक्ट करनी है वो करनी है हमारे सेल यूनिट, क्योंकि हम जो ये जो आइटम है इसको हम पीस में सेलेक्ट करते हैं, तो हम यहाँ पे जो मेन यूनिट रखने वाले वो रखेंगे पीस में। अब उसके बाद में एक ऑप्शन हमें को देखने को मिलेगा यहाँ पर अल्टरनेट यूनिट्स का। तो दोस्तों अगर आपके पास ये अल्टरनेट यूनिट्स या फिर ये कैटेगरी का ऑप्शन नहीं शो कर रहे हैं तो आपको यहाँ पर एफ बारह प्रेस करना होगा और एफ बारह प्रेस करने के बाद इस कॉन्फ़िगरेशन में सब कुछ आपको मिल जाएगा। जैसे कि आपको भी यूज़ अल्टरनेट यूनिट, ये आपके पास नो है तो आपको यस करना पड़ेगा। कैटेगरी का ऑप्शन अगर आपके पास ये नो है तो आपको इस ऑप्शन को भी यस करना पड़ेगा। जैसे यस करोगे तो आपके पास वो यूनिट है जो और कैटेगरी दोनों अल्टरनेट यूनिट और कैटेगरी दोनों शो करना शुरू कर देगा। अब इसका रहेगा अल्टरनेट यूनिट, तो अल्टरनेट यूनिट जो रहेगा इस आइटम का बॉक्स है। तो अब हमें यहाँ पर पता होना चाहिए भी एक बॉक्स में कितने पीस होते हैं। दोस्तों हमारे पास ये परचेज इनवॉइस जो आया है तो आप इसमें देख रहे हो इसमें यूनिट है जो बॉक्स भी लिखा हुआ और साथ में इसके पीस भी लिखे हुए हैं, यानी कि पांच बॉक्स है और जो टोटल है वो एक सौ पच्चीस पीस है। तो अगर बात करें हम एक बॉक्स में पच्चीस पीस हो गए हैं। दोस्तों ये आपके पास कई ऐसे इनवॉइस होते हैं जहाँ पे केवल मेन यूनिट ही लिखी होती है, पीस उसके साथ नहीं आते हैं। तो उस कंडीशन में आपको फिजिकली इस बात का पता लगाना होगा भी एक बॉक्स में आपके पास कितने पीस आते हैं, क्योंकि कोई पीस होता है वो कोई फिक्स नहीं होता। जैसे कि आप यहाँ पर दोनों ही देख रहे हो भी एक जो प्रोडक्ट है Parle G M R P five का, अब एक बॉक्स में पच्चीस पीस है, पांच बॉक्स आए हैं, एक सौ पच्चीस पीस है, तो इसका मतलब पच्चीस पीस पर बॉक्स में हो गए। सेकंड जो आइटम है Parle G M R P ten और उसके जो क्वांटिटी है तीन बॉक्स है लेकिन उसके साठ पीस है, तो इसका अंदाजा में यहाँ से लग जाता है, यानी कि एक बॉक्स में बीस पीस है। तो अगर आपके पास ये पीस नहीं लिखा तो आपको फिजिकली इसकी जानकारी होनी चाहिए भी इस टाइप के प्रोडक्ट के बॉक्स में कितने पीस होते हैं।
तो अब अगर इस प्रोडक्ट की बात करें तो एक बॉक्स में पच्चीस पीस होते हैं, तो हम इसको यहाँ से जब यूनिट पे जाएंगे तो एक बॉक्स बराबर पच्चीस पीस। तो इस तरीके से हम इसका अल्टरनेट यूनिट है वो भी क्रिएट करेंगे, एक बॉक्स बराबर पच्चीस पीस। और उसके बाद में इसको कंट्रोल ए के साथ हम करेंगे एक्सेप्ट, और इसकी हम डिटेल है जो वो भी आपको यस करनी होगी। लेकिन आज का जो हमारा मेन जो टॉपिक है वो केवल यूनिट को लेके ही है। फिर भी हम एक बार इस इनवॉइस को देख के हम बना देंगे वैल्यू और इसकी अठारह परसेंट पे, सॉरी ट्वेल्व परसेंट है, और इंटर प्रेस करते हुए इसको करेंगे हम सेव। इसी तरीके से जो सेकंड आइटम है उसको हम फटाफट से क्रिएट कर लेंगे और इसको भी हम रखेंगे पार्ले जी में, अंडर में ही रहेगा बिस्किट्स, और उसके बाद में ये मेन यूनिट हमारी पीस रहेगी और बॉक्स रहेगा। अब एक बॉक्स के अंदर ये होगा बीस पीस, क्योंकि इस इनवॉइस के अकॉर्डिंग हमें ये बीस का ही पता लग रहा है, तो हम इसको बीस में रखेंगे, एक्सेप्ट करेंगे, टैक्सेबल रखते हुए इसको हम बारह परसेंट में सेव करेंगे। और उसके बाद में जो थर्ड आइटम है हमारे पास पार्ले जी चॉकलेट का, और इसको हम पार्ले जी, अब इसका जो कैटेगरी हम सेलेक्ट करेंगे यहाँ से चॉकलेट का, ये पीस में रहेगा। सेकंड यूनिट इसकी बॉक्स है, अब ये बॉक्स है ये उसको हम देखेंगे इनवॉइस में, यानी कि अब इसका जो मेन यूनिट इनवॉइस में जो लग के है वो कार्टून का है, लेकिन ये पीस है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसको बॉक्स भी रख सकते हैं, अगर हम चाहें तो इसको कार्टून का नया क्रिएट भी कर सकते हैं। तो अब इसकी जो यूनिट है वो एक बॉक्स के अंदर दस है, यानी कि टोटल छः कार्टून है और छः कार्टून में साठ पीस है, तो एक कार्टून में दस पीस हो गए हैं। और इस तरीके से सारी हम यूनिट है जो क्रिएट कर लेंगे। उसके बाद में आइटम रहेगी शुगर, तो हम शुगर को भी यहाँ से क्रिएट करेंगे और इसको हम रखेंगे। अब आपके पास इस शुगर की जो स्टॉक आइटम है, अगर आपके पास इसका कोई ग्रुप है तो हम ग्रुप क्रिएट कर सकते हैं। कैटेगरी अगर आपको पता है भी ये कौन सी कैटेगरी के अंदर आती है तो आप इसकी कैटेगरी भी क्रिएट कर सकते हो। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे इसका अल्ट सी से हम शॉर्टकट यहीं से भी इसका ग्रुप बना सकते हैं शुगर, और उसकी स्टॉक कैटेगरी अगर आपके पास कोई अवेलेबल नहीं है तो आप इसे नोट अवेलेबल भी रख सकते हो। अब इसकी जो यूनिट है मेन यूनिट वो हम केजी रखेंगे और सेकंड यूनिट है इसकी जो क्विंटल रखेंगे। अब एक क्विंटल बराबर सौ केजी। तो इस तरीके से ये जो स्टॉक आइटम हम क्रिएट कर लेंगे। तो स्टॉक आइटम हमारी क्रिएट हो चुकी है। तो दोस्तों अब जैसे ही हम इस परचेज इनवॉइस की एंट्री हम करेंगे हमारे सॉफ्टवेयर में, ये जो परचेज इनवॉइस हमारे पास आया है तो उसके हम स्टॉक आइटम देखेंगे, वाउचर पे हम जाएंगे और इसके बाद हम जाएंगे एफ नाइन हम करेंगे, परचेज वाउचर पे जाएंगे और परचेज वाउचर पे हम इसका इनवॉइस का नंबर है जो है डालेंगे, डेट हम डालेंगे दो मार्च की, और उसके बाद में पार्टी का नेम, और उसके बाद में जो हमारे पास प्रोडक्ट आए हैं। और अब आपके पास जो यहाँ पर हम जो यूनिट जो क्वांटिटी जो लिखने वाले हैं इनवॉइस में से वो रखेंगे अब एक सौ पच्चीस पीस, नए की बॉक्स को करेंगे। एक सौ पच्चीस बॉक्स नहीं करना है या पाँच बॉक्स हमें नहीं करना है, बल्कि हम इसको एक सौ पच्चीस पीस हम करेंगे। तो आपको यहाँ पे अल्टरनेट यूनिट में नीचे शो कर देगा अभी एक सौ पच्चीस में पाँच बॉक्स आपके पास है। और यहाँ पर जो रेट लगेगा अब वो रेट आपका पर पीस का लगेगा, जबकि ये जो रेट आया हुआ है वो आपका मेन यूनिट का होता है, यानी कि बॉक्स का रेट है। तो अब आपको यहाँ से एक पीस का रेट है जो कैलकुलेट करके निकालना पड़ेगा। अब चाहे तो आप इसको चार सौ सत्तावन पॉइंट फाइव नाइन है, इसके अमाउंट आप यहाँ पर टाइप कर सकते हो फाइनल अमाउंट में। जैसे आप करोगे और इसकी जो हम परचेज का जो हमारा लेजर रहेगा, परचेज हमारा जी एस टी बारह परसेंट पे है, तो आप देख रहे हो यहाँ पे तीन रुपये और छियासठ पैसे जो हमारा पर पीस का जो रेट यहाँ पर आ चुका है। और जबकि इस इनवॉइस के अंदर जो रेट था वो एक सौ दो रुपये पचास पैसे ये बॉक्स का रेट है, हमें बॉक्स का रेट है जो नहीं लेना है। तो दोस्तों इस तरीके से हम सारी स्टॉक आइटमों का इनवॉइस हम फीडिंग कर लेते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से हमने चारों स्टॉक आइटम की ये जो परचेज एंट्री हमने यहाँ पर कर ली है। तो अब आप देख रहे हो यहाँ पे जो स्टॉक आइटम की जो यूनिट हमने दो क्विंटल इनवॉइस में था, लेकिन हमने इसको यूनिट है जो दो सौ के जी रखा है स्टॉक क्वांटिटी में। ये जो छः बॉक्स थे इसको साठ पीस किया है, ये भी हमारे छः बॉक्स थे इसको भी हमने साठ बॉक्स किया है। तो इसके अंदर हमने हमारी जो इनवॉइस में जो यूनिट थी वो हमने नहीं लिया, हमारी सेल यूनिट हमने यहाँ पर सेलेक्ट करी है और इस इनवॉइस को हम करेंगे यहाँ से सेव। तो इसके लिए हम जाएंगे स्टॉक समरी पे, एंटर प्रेस करेंगे और एल्ट एफ वन के साथ डिटेल ओपन करेंगे तो आपको सारी समरी यहाँ पे ग्रुप वाइज दिखाएगा। भी आपके पास पार्ले जी का जो टोटल स्टॉक है वो उन्नीस सौ बावन रुपये और उन्नीस पैसे का है, और जो स्टॉक आपके पास शुगर का बचा हुआ है वो दो सौ के जी में बचा हुआ है और इसकी जो वैल्यू है वो छः हज़ार सात सौ पचासी रुपये और इकहत्तर पैसे की है। दोस्तों आप इसे कैटेगरी वाइज भी स्टॉक देख सकते हो। कैटेगरी वाइज स्टॉक देखने के लिए आप डिस्प्ले मोर रिपोर्ट्स और उसके बाद हम इन्वेंट्री बुक्स पर आएंगे और इन्वेंट्री बुक्स पर आने के बाद आपको दोनों ऑप्शन यहाँ पर मिल जाएंगे। यहाँ पर भी स्टॉक ग्रुप समरी और स्टॉक कैटेगरी की समरी पे आप ग्रुप पे जाओगे तो आपको जो पार्ले जी का ग्रुप आप देखोगे तो आपको केवल पार्ले जी के ग्रुप में जो भी आपने प्रोडक्ट सेलेक्ट किए हैं उसका आइटम का नाम शो होगा। और आप कैटेगरी सेलेक्ट करोगे तो कैटेगरी के अंदर आपको ऑप्शन दिखेगा भी आप कौन सी कैटेगरी देखना चाहते हो। अगर आप बिस्कुट को सिलेक्ट करोगे तो जो बिस्किट के अंडर में आपने प्रोडक्ट बनाए हैं उन्हीं का नाम ही शो होगा। अगर आप चॉकलेट सेलेक्ट करोगे तो आपको यहाँ पे केवल चॉकलेट के अंडर में जो स्टॉक हमने आइटम क्रिएट करी थी उसकी यूनिट है जो सारी क्वांटिटी है जो शो करेगा। तो दोस्तों जब हम इसी आइटम को सेल आउट करेंगे एफ एट में हमारे कस्टमर को सेल करेंगे हम। और उसके बाद में जैसे कि हमने शुगर सेलेक्ट किया और हमने पाँच के जी है जो सेल कर दिया है और इसका जो रेट हमने फिफ्टी रुपीज़ लगा दिया है। और उसके बाद में हमने यहाँ पर एक लेज़र क्रिएट कर लिया सेल का और इसको हमने सेव कर दिया। दोस्तों जब हम स्टॉक देखेंगे, स्टॉक समरी पर जाएंगे, एल्ट एफ वन के साथ डिटेल ओपन करेंगे तो आपको जो शुगर है वो एक सौ पचानवे के जी का यानी कि एक सौ पचानवे किलो का स्टॉक शो होगा। अगर आप इसे चाहते हैं भी क्विंटल में भी इसका स्टॉक का जो शो हो, तो आप यहीं पे एफ बारह हम प्रेस करेंगे और उसके बाद में सारी डिटेल इसकी यस कर देंगे। इसमें से जो मेन यस करने वाला वो यही है शो अल्टरनेट यूनिट्स, इसको करेंगे यस हम और कंट्रोल ए के साथ करेंगे एक्सेप्ट। तो इस तरीके से अब आपको यहाँ पे सभी स्टॉक आइटम की अल्टरनेट यूनिट भी साथ में शो होगी। एक सौ पचानवे के जी यानी कि एक क्विंटल और पचानवे किलो आपके पास है जो स्टॉक बचा हुआ है। तो दोस्तों जो हमने नंबर ऑफ डेसिमल प्लेस दिया था वो इसीलिए ही दिया था भी हमें क्विंटल की कंडीशन के अंदर लास्ट में जो क्विंटल के साथ केजी कितना बचा हुआ है वो हमें शो होता रहे और उसके बाद में अगर केजी के साथ क्विंट हमें ग्राम में कितना बचा हुआ है वो भी साथ में शो होता रहे। जैसे कि हमने इसी अभी जो सेल यूनिट करी थी, अब मान लीजिए हमने करी भी पाँच किलो और सौ ग्राम, तो इसके हम यूनिट अब क्लोजिंग स्टॉक देखेंगे तो आप इसका क्लोजिंग स्टॉक देख रहे हो भी एक सौ चौरानवे किलो और नौ सौ ग्राम। तो इस तरीके से एक सौ एक क्विंटल और पचानवे क्विंटल, और ये आपको बॉक्स में भी शो होगा। अगर इसी आइटम को अगर आप बॉक्स में भी पीस में सेल करोगे, जैसे कि हम कैश के आइटम है और इस प्रोडक्ट को हम करते हैं यहाँ से सेल, यानी कि चार पीस हमने सेल किए हैं और छः रुपये इसका रेट, और कंट्रोल ए के साथ हम इसको एक्सेप्ट करेंगे। अब इसका जब हम स्टॉक देखेंगे तो आप इसका जो स्टॉक एक सौ इक्कीस के जी और एफ बारह प्रेस करेंगे, अल्टरनेट यूनिट को शो करेंगे तो ये आपको यहाँ पर टोटल इसकी डिटेल दिखाएगा। एक सौ इक्कीस पीस है और चार पॉइंट एट फोर बॉक्स के साथ आपका बॉक्स में स्टॉक बचा हुआ है। तो दोस्तों इस तरीके से हम स्टॉक आइटम को क्रिएट करते वक्त उसका जो यूनिट है, स्टॉक ग्रुप है और स्टॉक कैटेगरी क्रिएट कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक कर देना और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ अभी कर लेना, क्योंकि हम इस चैनल पर इसी तरीके की वीडियो आपके लिए लाते रहते हैं।